सो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत स्वास्थ्य विभाग की एक और Vacancy इसमें यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। ये जो Vacancy यहाँ पर जो रिलीज़ हुई, Bhopal memorial hospital and research centre, यानी कि दोस्तों BMHRC इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है। भोपाल की ये Vacancy यहाँ पे रहेंगी। इनमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स आप लोग इसमें यहाँ पे आवेदन करें। और ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, इसमें आपको तीन अलग अलग नोटिफिकेशन मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। यानी कि दोस्तों तीन अलग अलग Vacancy की इन्फॉर्मेशन आपको इसमें यहाँ पे मिलेगी। तीनों ही Vacancy भोपाल मेमोरियल हॉस्पिटल की तरफ से यहाँ पे निकाली गई। तो चलिए बिल्कुल भी हम लोग यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। सबसे पहले BMHRC ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। सारी जानकारी आपको बिल्कुल यहाँ पे प्रूफ के साथ इसमें आपको यहाँ पे मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे लिखा है Bhopal memorial hospital research centre. तो एक बार इस पर यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए क्लिक करते से ही इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो चुकी है। यहाँ पे देखिए रिक्रूटमेंट का सेक्शन आपको मिल जाएगा। तो इस पे जो है आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते से ही आपको यहाँ पे Vacancy का ये सेक्शन मिलेगा। यहीं पे सारी Vacancy की डिटेल्स आपको यहाँ पे दी जाती। तो यहाँ पे आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है। Vacancy पे जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया, अब देखिए तीन Vacancy के बारे में जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, तीन अलग अलग नोटिफिकेशन यहाँ पे आए हुए हैं। और अभी देखिए 12 अप्रैल, 12 अप्रैल और 12 अप्रैल, तो 12 अप्रैल से जो है आवेदन यहाँ पे शुरू हो चुके हैं और 29 अप्रैल जो है तीनों रिक्रूटमेंट्स की लास्ट डेट एक साथ यहाँ पे रहने वाली है। तो देख लेते हैं कौन-कौन सी इनमें यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे शामिल की जा रही है और इनमें कौन-कौन से कैंडिडेट्स आप लोग यहाँ पे इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले नंबर की ये, ये वाली जो Vacancy है इसको यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ और नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेता हूँ। तो देखिए पहले नंबर का नोटिफिकेशन हमने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया। 12 अप्रैल को ये जानकारी बहुत ही रिसेंट अपडेट मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ। इसमें देखिए कौन सी पोस्ट है, specialist grade three contract basis पे ये Vacancy है। मेडिकल और ऑप्थेल्मोलॉजी डिपार्टमेंट के अंतर्गत मेडिकल में छः है, ऑप्थेल्मोलॉजी में यहाँ पे पाँच रहेंगे। और 40 इयर्स जो है आपकी एज आपको यहाँ पे निर्धारित की गई। S C S T O B C P W D आपको एज में इसमें रिलैक्सेशन मिलेगा। तो इसके लिए आपको आवेदन करना है। और इसमें दोस्तों देखिए नीचे ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपको प्रोवाइड करा दिया गया। ये एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग पूरा फिल करेंगे और इस एप्लीकेशन फॉर्म को डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको कहाँ भेजना है तो इसकी जानकारी आपको फर्स्ट नंबर के पॉइंट में आपको मिल जाएगी। ये 29 अप्रैल तक आपका आवेदन जो है पहुंच जाना चाहिए। देखिए आप लोग ईमेल आईडी पे भी अपना आवेदन भेज सकते हैं, स्पीड पोस्ट और बाई हैंड भी किसी भी माध्यम से आप लोग अपना आवेदन भेज पाएंगे। और इसमें क्वालिफिकेशन भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो इसमें यहाँ पे जो आपकी सैलरी है, सबसे पहले सैलरी देख लीजिए, one lakh rupees per month basis पे आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी।
जनरल इंस्ट्रक्शंस इसमें आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं। अब आ जाते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो इसमें एमबीबीएस डॉक्टर्स आप लोग इसमें आवेदन करें। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या फिर डिप्लोमा रखते हैं आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑप्थेल्मोलॉजी, जनरल मेडिसिन, ये वाले डॉक्टर्स भी आप लोग इसमें आवेदन करें। तो ये तो था पहली Vacancy का अपडेट। अब हम लोग यहाँ पे दूसरे नोटिफिकेशन को भी हम लोग यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये दूसरा नोटिफिकेशन है और देखिए लिखा है कॉन्ट्रैक्चुअल असिस्टेंट प्रोफेसर। तो ये अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे अलग-अलग विभाग में प्रोफेसर्स की ये Vacancy यहाँ पे आई है। असिस्टेंट ऑफिसर का इसमें यहाँ पे पद रहेगा। आ, इसमें टेबल में इंफॉर्मेशन दे दी गई तो एनेक्शर ए, नीचे आपको एनेक्शर ए मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म इसमें भी आपको यहाँ पे फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स जो है आप चाहें तो ईमेल आईडी और आप चाहें तो पोस्ट के माध्यम से भी अपना आवेदन भेज पाएंगे। तो ये पोस्ट के लिए डॉक्यूमेंट्स आपको बता दिए गए और पोस्ट के माध्यम से और ईमेल के माध्यम से 29 अप्रैल ये आवेदन करने की आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। तो ये दूसरी Vacancy की इन्फॉर्मेशन थी। बाकी आप लोग पूरा नोटिफिकेशन जो है अच्छे से रीड कर लेना। थर्ड नंबर की नोटिफिकेशन भी हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो इस पे यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे ये वाले नोटिफिकेशन को भी यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें जो पोस्ट है देखिए, वैकेंसीज सीनियर रेसिडेंट्स, तो एसआर की ये पोस्ट है और अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के थ्रू ये एसआर का ये पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिया गया। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा और एमबीबीएस डॉक्टर्स आपका जो है ना होना इसमें आप लोगों का यहाँ पर ज़रूरी है। इसके लिए भी आपको आवेदन करना है और आवेदन आपको सबसे नीचे मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, आप चाहें तो पोस्ट के माध्यम से, आप चाहें तो ईमेल आईडी के माध्यम से, किसी भी माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। 29 अप्रैल जो है आवेदन करने की लास्ट डेट इसमें यहाँ पे रहेगी। तो Vacancy की जो भी अपडेट था मैंने यहाँ पे कवर किया और इन्फॉर्मेशन मिली तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक और आगे जो है Vacancy की जानकारी आ, मिलने वाली है, सब्सक्राइब कर लेंगे तो वो अपडेट भी आपको मिल जाएगा। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.